हेलो दोस्तों एक बार फिर से स्वागत एक नई हैलफुल और टेक्निकल वीडियो गर अंदर आप सभी परिये दोस्तों मेरे चैनल मैक टैक में नोगो दोस्तों मैंने मेरे चैनल पर वीडियो अप्लोड की थी कि गाड़ी की सर्विस करवाते वक्त आपने वो किस चीज का ध पता होना चाहिए बाइक की सरавноते वारगत टिक दोस्तों तो सबसे पहले आपने अपने अपने था है इसे और अधे निए चंज करने वाने की बाद में एक फिलीटर होता है और के उस एक इसे ऐसी आपनी क्लच की वायर होती है इसे अगर शौफ करवाने द्चेंज पात शूक्क में रहा हो जुक घर है ब्रेक वाली वायर होती फिसका अब ऐसा ही सिस्टम होता है और ऐसा ही रेस वाली वायर के अंदर होता है अगर यह हाड हो चुके हैं तो इसे आप ओईल वगर डलवा कि थोड़ा सोट करवा सकते हैं और अगर यह फिर भी नहीं हो रही है तो आप इसे रिप्लेस करा हुए या सी या नब रुपेगी पढ़ और चेन को टाइट करवाए चेन लीज रहने पर थोड़ा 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 ॥ोड़ा थाइम बाद में और गिसके खराब हो जाती है तो चेन को भी टाइट करवाए और चेन के अंदर आपको करा रहा हूं कि ओयल या फर ग्रिस लगाने की बजाए आप चेन दर जो इस लूब्रिकेंट वाला उस इस्प्रे का इस्तमाल करें जो कि ज्यादा बैस्ट होता है ठीक दोस्तों और इसके अलावा अगर कोई बाइक के अंदर कोई सील वगेरा कटी हुई है तो आप उस मेकेनिक के द्वारा उसे नट को टाइट करवा लिजें सील के बारे में प्रामर् क्योंकि यह सील लिख होने से इंजन ओयल का रिषाव बाहर होता है और इंजन भी डेस्ट से बढ़ा रहता है और बाइक के अंदर इंजन ओयल भी कम हो जाता है तो यह सब चीजों को ध्यान रखें और आप जैसे ही बाइक की सर्विस तो देखो वेसे करवाने के लिए तो चला लेते हो तो आपको यह कार्बुरेटर होता है इसे थ्रोटल बोडी भी कहते है भाई की इसे जरूर क्लिन के आगरो देशे दस सी पंद्रा हजार किलोमेटर चल जाती है और दोस्तों इसके अलावा जैसे एक यह जो ऑल गेज होता है जैसे ओल अपने चेक करते हैं बा 15,000 किलोमेटर चलने बाद में थ्रोटर बोल्टी को क्लीन करवाना पड़ता है वैसे ही दस या 10,000 या 12,000 किलोमेटर चलने बाद में स्पार्क प्लक को भी चेंज कर वालीजी अगरो जो क्या अच्छा रहेगा इस पारक प्लक चेंज रहेगा तो बाइक की माईलेज बनी ठीक दोस्तों और यह थी गाड़ी गंदर जुबाई केंदरा सर्विस का द्यान रखनेगा और आपको अगर नहीं कुछ समझ में आ रहा है तो दोस्तों आप मुझे कमेंट द्वारा पूछ सकते हैं और ऐसी ही टेकनिकल और हेलफुल वीडियो के लिए आपके अपने चैन आपके लिए जूखोँल और समयरो के बाड़को अपके लिए। बाट